नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में आप लोगों के लिए UPSSSC VDO PREVIOUS YEAR का पूछा गया क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं। और यह जो क्वेश्चन पेपर है आपका चार बारह दो हज़ार सोलह का पूछा गया क्वेश्चन पेपर है। इसका पहला पार्ट हिंदी का सॉल्व करा दिया गया है, ये थर्ड पार्ट है सामान्य जानकारी का, यहाँ पे हम इस क्लास में सॉल्व करेंगे। दोस्तों दोस्तों सामान्य जानकारी के तीस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। दो हज़ार सोलह में वीडियो का जो आपका पेपर हुआ था उसमें सामान्य जानकारी के तीस क्वेश्चन पूछे गए थे। दोस्तों आइए इन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है दोस्तों, निम्न में से क्या पंचायती राज संस्था नहीं है, आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ग्राम सहकारी संस्था। इसका सही जवाब हो जाएगा। पंचायती राज व्यवस्था त्रिस्तरीय शासन की व्यवस्था करती है, जिनमें शामिल है ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत। इसका चुनाव करने वाले गांवों के समूह की मतदाता सूची में शामिल व्यक्तियों से मिलकर ग्राम सभा नामक संस्था बनती है। ब्लॉक स्तर पर क्षेत्र पंचायत व जिला स्तर पर जिला पंचायत। न्याय पंचायत भारत में ग्राम स्तर पर विवाद समाधान की एक प्रणाली है। ग्राम सहकारी संस्था पंचायती राज संस्था नहीं है दोस्तों। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, भारत सरकार का मुख्य विधि अधिकारी कौन होता है? दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, महान्यायवादी। महान्यायवादी इसका सही जवाब हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर ध्यान रखिएगा के अनुसार भारत सरकार को कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करता है। यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, हसरत मोहानी, इसका सही जवाब हो जाएगा। और इंकलाब जिंदाबाद का नारा हसरत मोहानी द्वारा दिया गया था। इसका पहली बार प्रयोग सरदार भगत सिंह ने केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने के बाद किया। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, एक अक्षांश डिग्री कितने किलोमीटर को दर्शाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ ग्यारह किलोमीटर। एक डिग्री अक्षांश 111 किलोमीटर को दर्शाता है। ग्लोब पर भूमध्य रेखा के समांतर खींची गई काल्पनिक रेखा को रेखाओं को अक्षांश रेखाएं कहते हैं। अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या 180 और प्लस वन भूमध्य रेखा सहित है। पृथ्वी के गोलाकार होने के कारण भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक दो अक्षांशों के मध्य दूरी भिन्न भिन्न मिलती है। इसे यूनानी भाषा के अक्षर फाई से दर्शाया गया है। फाई इस तरह से इसका होता है, फाई इसे बोलते हैं, फाई से दर्शाया गया है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, नमामि गंगे योजना के अंतर्गत भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर द्वारा कितने गांवों को गोद लिया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी पाँच। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 है, निम्न में से किस प्रदेश की मध्य आयु न्यूनतम है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना के लिए हाल ही में किसे प्रचार राजदूत नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा विद्या बालन, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है, भारत के किस राज्य ने सर्वप्रथम ट्विटर सेवा योजना प्रारंभ की है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। ट्विटर सेवा योजना प्रारंभ करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तर प्रदेश है। इसके तहत राज्य में पुलिस विभाग द्वारा लोगों की शिकायतों का निवारण करने व समस्याओं के दक्षतापूर्ण व तत्कालिक प्रत्युत्तर के लिए 122 ट्विटर हैंडल शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है, भारत में किस राज्य द्वारा सर्वप्रथम जीएसटी की पुष्टि की गई है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर की पुष्टि करने वाला देश का प्रथम राज्य असम है। असम विधानसभा ने इसे विधेयक की पुष्टि बारह अगस्त, 12 अगस्त 2016, ध्यान रखिएगा 2016 को की गई है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा Assam. Next question, question number 50 है, विश्व में किस देश द्वारा क्रिकेट में सर्वप्रथम 901 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले गए हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा भारत। विश्व में सर्वप्रथम 901 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाला देश भारत है। भारत ने 900वां एक दिवसीय मैच न्यूजीलैंड के प्रथम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच अंतर्राष्ट्रीय मैच न्यूजीलैंड के विरुद्ध खेला और भारत द्वारा प्रथम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच इंग्लैंड के विरुद्ध वर्ष 1974 में खेला गया था। 1974 में, ध्यान रखिएगा दोस्तों, 1974। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51 है, भारत देश का विश्व धरोहर स्थलों में संख्या के आधार पर कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर यहाँ पे देना है आपको। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी सातवां है। प्रसन्न काल के समय भारत देश का विश्व धरोहर स्थलों में संख्या के आधार पर सातवां स्थान था। वर्तमान में भारत में धरोहर स्थलों की संख्या 40 हो गई है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, मानव शरीर में रक्त का आयतन शरीर के भाग भार का लगभग कितने प्रतिशत होता है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों, मानव शरीर में रक्त का आयतन शरीर के भार का लगभग सात प्रतिशत होता है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अगला है फिफ्टी थ्री है क्वेश्चन नंबर। कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो विंडोज़, यूनिक्स व लाइनक्स ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम है, जबकि एमएस ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, MS Office. Question number fifty four है, इंटरनेट पर कंप्यूटर की पहचान किस प्रकार निश्चित होती है? तो इंटरनेट पर कंप्यूटर की पहचान आईपी एड्रेस द्वारा होती है। जब भी कंप्यूटर वेब से कोई सूचना प्राप्त करता है तब इसका आईपी एड्रेस इसकी पहचान के रूप में कार्य करता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, आईपी एड्रेस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55 है, कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से सबसे अधिक संग्रह संग्रह क्षमता किसकी होती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे टेराबाइट। कंप्यूटर प्रणाली में सबसे अधिक संग्रह क्षमता टेराबाइट की होती है। आठ बिट बराबर एक बाइट होता है, एक हज़ार चौबीस बाइट में एक किलोबाइट होता है और एक हज़ार चौबीस किलोबाइट में एक मेगाबाइट होता है और एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट में एक गीगाबाइट होता है, एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट में एक टेराबाइट होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56 है, जनगण मन जो भारत का राष्ट्रगान है सर्वप्रथम कब गाया गया था? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए 27 दिसंबर 1911। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन के अवसर पर गाया गया था। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 है, भारत का विश्व में क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा स्थान है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा क्षेत्रफल के आधार पर भारत का विश्व में सातवां स्थान है। विश्व के छह बड़े देश रूस, कनाडा, यूएसए, चीन, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 है, प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 को प्रारंभ हुआ और 11 नवंबर 1918, 11 नवंबर 1918 को समाप्त हुआ था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 है, केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने किसे 19 फरवरी 2016 को जीएसटी पर बनी राज्यों के वित्त मंत्रियों की अधिकार प्राप्त समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया था? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों, अमित मित्रा इसका सही जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 है, प्रतिध्वनि सुनने के लिए स्रोत तथा परावर्तन सतह के बीच कितनी न्यूनतम दूरी होनी चाहिए? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, लगभग 17 मीटर। जब कोई ध्वनि होती है तो उसकी संवेदना हमारे मस्तिष्क में वन बाई टेन सेकेंड तक बनी रहती है। मनुष्य का कान उन्हीं दो ध्वनियों के बीच अंतर का कर सकता है जो उसे न्यूनतम वन बाई टेन सेकेंड के समयांतराल पर सुनाई दे। अतः प्रतिध्वनि सुनाई देने के लिए यह आवश्यक है कि कोई ध्वनि कि, किसी वस्तु से टकराकर वन बाई टेन सेकेंड के स्रोत के पास वापस लौटे। वायु में ध्वनि का वेग 330 मीटर पर सेकेंड होता है दोस्तों, और ध्वनि द्वारा वन बाई टेन सेकेंड में चली गई दूरी 33 मीटर। इस प्रकार प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तन परावर्तक सतह से ध्वनि के स्रोत की दूरी 17 मीटर होनी चाहिए। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है, विश्व साक्षरता दिवस का मनाया जाता है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो विश्व साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है और साक्षरता दिवस 2022 की theme transforming literacy learning spaces, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, 8 सितंबर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 है, भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला तृतीय उच्चतम नागरिक पुरस्कार कौन सा है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, पद्म भूषण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 है, वायुमंडल में लगभग कितने प्रतिशत नाइट्रोजन होती है? दिए गए ऑप्शंस में आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो वायुमंडल में 78% नाइट्रोजन होती है और 20.94 ऑक्सीजन होती है, 0.934% आर्गन होती है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, 78 से 79%। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64 है, विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दक्षिणी अमेरिका। क्षेत्रफल के आधार पर सात महाद्वीपों का क्रम इस प्रकार है दोस्तों, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और अंटार्कटिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे विकल्प सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 65 है, कबड्डी विश्व कप 2016 में किस खिलाड़ी को सर्वप्रथम आक्रमणकर्ता का खिताब दिया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, अजय ठाकुर, इसका सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66 है दोस्तों, बाइनरी संख्या का दशमलव समतुल्य क्या होगा? तो इस संख्या का आपको दशमलव समतुल्य क्या होगा? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी 1807। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67 है, कंप्यूटर प्रणाली के अंतर्गत डाटा हस्तांतरण, डाटा ट्रांसमिशन की आवृत्ति सीमा को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर प्रणाली के अंतर्गत डाटा हस्तांतरण की आवृत्ति सीमा बैंडविड्थ कहलाती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68 है, निम्न में से क्या नागरिक नागरिक समाज के रूप में नहीं मान, माना जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा विधानमंडल। नागरिक समाज सरकार द्वारा समर्थित संरचनाओं और बाजार की वाणिज्यिक संस्थाओं से अलग की अलग क्रियात्मक समाज को रूप देने वाले स्वैच्छिक नागरिक और सामाजिक संगठनों और संस्थाओं की समग्रता से बना होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों विधानमंडल, जो कि विधायिका का अंग है, नागरिक समाज के रूप में मान्य नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69 है, निम्न में से किस भारतीय पर्वतीय चोटी की ऊंचाई सबसे कम है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी मुकुट पर्वत। इसका सही जवाब है मुकुट पर्वत की जो ऊंचाई है सबसे कम है दिए गए विकल्पों में से, दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 70 और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों सामान्य जानकारी का, किसी वर्ष की उन तिथियों की को क्या कहते हैं जिनमें रात और दिन की लंबाई में अंतर सर्वाधिक होता है? तो रात और दिन की लंबाई में सर्वाधिक अंतर संक्रांति पर होता है और संक्रांति, संक्रांति एक खगोलीय घटना है, यह वर्ष में दो बार घटित होती है। संक्रांति पर सूरज अपने सबसे उत्तरी व दक्षिणी भ्रमण बिंदु पर पहुंच जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों ये रहे सामान्य जानकारी के 30 क्वेश्चन जो कि आपके previous year video question paper में पूछे गए क्वेश्चन हैं। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।